द्रॉप यर में मैंने बायोम के टार्गेट पैच मेड मिशन लिया था बायोम है सिर्फ मेडिकल प्रेपरेशन का संस्थान परंपरा को कायम रखते हुए जारकन के इतिहास में पहली बार नीट यूची में 700 माक्स पार तो अपने डॉक्टर बनने का सपना पूरा करें बायोम के साथ बायोम की नू और नगराटोली राची आजशू तिन दिवसिय महादिवेशन में राजी की दसा और दिसा को बदलने की रननीती तैयार कर रही है ऐसे में आजशू के सांसद हमारे साथ चनप्रकास चौदरी जी है उनसे ही जानते है सर यह जो महादिवेशन है कहा जा रहा है कि राजी की दिसा और दसा बदलेगा क्या कुछ आप लोग चर्चा कर रहे हैं और किन बातों पर समागम में चर्चा हो रही है महादिवेशन और इस महादिवेशन में जारखन आंदोलन से लेकर जैसे आंदोलन कारियों को भी सम्मानित के आए वैसे आंदोलन कारी जो सुरू से संघर्च के वैसे लोगों को भी सम्मानित के आए और यह राजनितिक दल से उपर उठकर सभी दल के लोगों को जो के बारे में और बरतमान में जो जारखन की इस्तिति है उसके बारे में चर्चा होगी और जिस उद्देश के साथ जो जारखन बना वह सपना आज भी हम लोगों का अधूरा है और सभी लोग अपने-पने सुझाव देंगे जोलंद विशय पर और पाटी उस पर निरने लेग तक एक और आंदोलन की जरूरत है राजे की दसा दिसा को मंजीर तक पहुंचाने के लिए देखे जो इस्तिती अभी हम लोग देख रहे हैं जारखन को जो भावना था लोगों का जारखन अलग करने का वह भावना के साथ आज भी लोगों के साथ खेलवार किया जा रहा है जारखन का मुल भी से है आज भी भटक रहा है इसलिए हम लोग आज भी वही चर्चा कर रहे हैं जारखन बनने का जो मकसद है यहां के नौजवानों को जो उन कहा कि जारखन के लोगों को जो हक मिलना चाहे हो आज भी नहीं मिला नहीं किया जाता है लगिन आपने आम अंत्रित किया है कौन लोग पहुँच रहे हैं और क्या इससे एक समागम बनेगा कि राज की भी विगास के लिए एक सभी लोग मिलकर डॉकुमेंट की रचना कर सके जारखन के सभी दल के लोगों को बुलाने का परियास किया गया है खास करके जारखन के वैसे लोग बुद्जीवी लोग जारखन अंदुलन से जुड़े रहे हैं जारखन के बारे में लिखते रहते हैं जारखन के बारे में लोगों के बारे में उनके विचार को भी हम सभी राजी के हरे गाउँ से हरे कोने से आई वे लोगों तक पहुचाने का हमोग संदे हैं और कई एक जगह से हम लोग भी गाउं के लोगों से भी हम लोग चिरूडी जैसे जगह पर जहां जारखना दोलन का सबसे बड़ा घटना होता सहीद हुआ था वहां के लोगों को भी हम लोगों ने इस महादिवेशन में जोड़ने का परियास किया है ताकि वह लोग भी अपनी भावना को रख सके और जैसा हम लोगों ने देखा भी चिरूडी जो कायन काफी फ्यमस रहा है जिसमें यहां के लोग जिरूडी कायन को लेकर बड़े नेता बने मुख्यमंत्री भी बने लेकिन आज भी हुआ गाओं की स्थिति क्या है उनके जुबानी यहां के लोगों ने सुना है और हमें भरोसा है कि आने वाले समय में हम लोग चिरूडी जो आज विकास से कोशुदर है उसको हम लोग पुरा करें इस अधिवेशन में बंगाल और उडिशा से भी कई लोग आये हैं क्या आज शुका ये भी सपना है कि जो ब्रिहत जारकंड की बातें होती थी पहले उस परिपेक्स में आगे बढ़ा जाए आगे वियार जारकंड के साथ जो जीले हैं उडिशा के पसिमंगाल के वहाँ भी हम लोग अपनी बातों को रख सके जारकंडी बावना की बातों को रख सके लेकिन जारकंड की बातों की बात करते हैं तो निचित था उनका दर्द आज भी अधूरा है जारकंड के जारकंड के साथ जुला हूआ वो अभी आज धूरा है, हम लोग पूरा परियास करेंगे कि उनकी भावना को हम लोग ख्याल करें और आगे 22 में भी जो रत पड़ा, तो हम लोग फिर से विरहत जारखन आंदोलन को हम लोग सभा या विदान सभा पटल पर रखने का परियास करेंगे। साथ मुद्दों पर भी चर्चा होगी। सहयोगी संजय के साथ असो कुमार, मुखर समवार, राची। जब दूरती है आज, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने, मुख मोरता है जबाना, जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिक निसां, देखे मेरे साथ, संघर्ष की दास्तां। आइड़ को झास, जब जब दो ऑन'?